हेलो बच्चों, सुप्रभात। तो बच्चों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। बच्चों आज इस वीडियो में हम लोग Class 9th का साइंस का Chapter 2, जिसका नाम है क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध है, इस चैप्टर को हम लोग इस वीडियो में पूरा का पूरा कंप्लीट करने वाले हैं। इसमें जितने भी नोट्स आते हैं, ठीक है, सारे नोट्स को हम लोग यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। और इस नोट्स को आप लोग कॉपी में भी नोट डाउन कर सकते हैं, क्योंकि ये मेरा बनाया हुआ नोट्स है, ठीक है। इसको मैं आप लोग को टाइपिंग के माध्यम से पूरा समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, ठीक है। नोट्स कंप्लीट होने के बाद दोस्तों आप लोग को 25 ऐसा वीवीआई क्वेश्चन करवाया जाएगा जो कि एग्जाम में काफ़ी बार बार रिपीट किए जाते हैं, ठीक है। तो आप इसे पूरा का पूरा अंत तक वीडियो जरूर देखिएगा और चैनल पे नए हैं तो Subscribe जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, ठीक है, और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा। और बच्चों अगर आप पहला चैप्टर को अगर नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका link है, वहाँ पे आप लोग का प्लेलिस्ट भी है, जितने भी 9th class का साइंस का चैप्टर है वहाँ पे सारा डाला गया है, वहाँ से आप लोग पूरा का पूरा देख सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा लेट ना करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं इसका क्वेश्चन को, ठीक है। तो सबसे पहला है आप लोग का पदार्थ, ठीक है, जो कि पहले वीडियो में भी मैं बता दिया था, ठीक है, पदार्थ क्या है। तो एक बार फिर से इसको रिपीट करते हैं, ये पदार्थ है क्या। प्रत्येक वस्तु जिसमें द्रव्यमान हो और जो स्थान को घेरती है उसे पदार्थ कहते हैं। मतलब कोई भी वस्तु, दुनिया को कोई भी वस्तु लो जो जिसका कोई कुछ ना कुछ द्रव्यमान हो, कुछ ना कुछ भार हो और साथ में क्या है, कोई स्थान लेता हो, कोई जगह लेता हो, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, पदार्थ कहेंगे। जैसे लोहा, पत्थर, मिट्टी, ये सब क्या करते हैं, कोई ना कोई तो प्लेस लेता है ना, अगर कहीं पे भी रखेंगे तो कोई ना कोई जगह तो लेगा ना वो, है ना। और बादल, तारे, पौधे, पशु आदि, ये सब क्या है, हमारा पदार्थ है, ठीक है। ये पदार्थ का डेफिनेशन तो आप लोग को समझ में आ गया, जो कि पहला चैप्टर में भी कंप्लीट करवा दिए थे, ठीक है। अब देखो ये पदार्थ का प्रकार क्या-क्या होता है। तो पदार्थ के प्रकार जो होते हैं बच्चों, ये होते हैं एक शुद्ध, एक अशुद्ध, ठीक है। तो ये शुद्ध पदार्थ क्या है और अशुद्ध पदार्थ क्या है, आइए हम लोग देखते हैं। देखिए सबसे पहले शुद्ध पदार्थ। तो शुद्ध पदार्थ ऐसे पदार्थों को जो एक प्रकृति वाले रासायनिक कणों से मिलकर बने होते हैं, शुद्ध पदार्थ कहलाता है। यानी कि आप लोग को पता है दोस्तों कि जो पदार्थ होता है ना, बहुत सारे छोटे-छोटे कणकर कण को मिला करके एक पदार्थ का निर्माण होता है, ये तो पता है। अब यहाँ पे बोल रहा है एक ही जैसे कण, ऐसा नहीं कि अलग-अलग कण, एक पदार्थ बना रहे हैं और अलग-अलग कण, यानी कि एक पदार्थ बनाने में एक ही प्रकृति वाले कण को अगर प्रयोग करते हैं तो वो हमारा क्या होता है, शुद्ध पदार्थ, ठीक है। यही क्वेश्चन बोल रहा है, ठीक है। जैसे क्या बोल रहा है, ऐसे पदार्थों को जो एक जैसे प्रकृति वाले रासायनिक कणों से मिलकर बने होते हैं उसको क्या बोलेंगे हम लोग, शुद्ध पदार्थ, ठीक है। जैसे कि आप बोल सकते हैं एक लोहा है ना, लोहा, ठीक है, इस तरह से हो गया। और देखो अशुद्ध पदार्थ क्या होता है। अब देखो अशुद्ध पदार्थ ऐसे पदार्थ जो अलग अलग प्रकृति वाले रासायनिक कणों से मिलकर बने होते हैं, अशुद्ध पदार्थ कहलाते हैं। यानी कि एक कोई पदार्थ बन रहा और उसमें जो कण है, है ना, कण है कुछ अलग अलग टाइप से कण है, ठीक है, कुछ कण ऐसे हैं और कुछ कण जो है थोड़ा अलग टाइप से हैं, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ऐसे पदार्थ को क्या बोलेंगे, अशुद्ध पदार्थ, ठीक है। तो ये हो गया हमारा शुद्ध पदार्थ और अशुद्ध पदार्थ क्लियर हो गया। अब आते हैं हम लोग तत्व क्या है, ठीक है, तो तत्व भी हम लोग समझ लेते हैं। देखो इसमें क्या है, पदार्थ का वह मूल रूप जिससे रासायनिक अभिक्रिया द्वारा अन्य सरल पदार्थों में विभाजित नहीं किया जा सकता, तत्व कहलाता है, ठीक है। यानी कि पदार्थ का सबसे छोटा इकाई, ठीक है, जो कि इतना छोटा कि उससे फिर कोई उसको विभाजित नहीं कर सकता, मतलब वो फिर बट ही नहीं सकता, इतना छोटा पदार्थ, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, तत्व बोलेंगे, ठीक है। अब बात करें कि तत्वों की संख्या कितनी है, तो अभी तक दोस्तों आप लोग को तत्वों की जो संख्या है 118 ज्ञात हो चुका है, ठीक है। जैसे कि अगर हम लोग देखें तो जैसे मैं आप लोग को सोडियम हो गया, तांबा हो गया, लोहा हो गया, ये सब क्या हमारा तत्व है, ठीक है। आप लोग देखे होंगे पीरियोडिक टेबल, अगर आप नहीं पता है तो गूगल पे आप सर्च कीजिएगा तो पीरियोडिक टेबल इस टाइप से आ जाएगा, ठीक है। उसमें 118 तत्व हैं, ठीक है, 118 तत्व हैं जो कि अभी तक ज्ञात हो चुका है, ठीक है, जिसमें से आप लोग को कुछ धातु है, कुछ अधातु है और कुछ उपधातु है, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। जैसे कि तत्वों में क्या है, सोडियम, तांबा, लोहा आदि, और तत्वों को धातु, अधातु और उपधातु में क्या किया गया है, वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। जो भी वहाँ पे 118 तत्व है वहाँ पे कुछ धातु है, कुछ अधातु है और कुछ उपधातु है, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे तो अब तक 118 तत्व ज्ञात हो चुके हैं और बाकी अभी खोज पड़ताल इसका चल रहा है, ठीक है। तो अभी तक 118 तत्वों को हम लोग को फाइंड हो चुका है। चलिए इसके बाद हम लोग आगे देखते हैं यौगिक, ठीक है। यौगिक क्या होता है, तो यौगिक दो या दो से अधिक तत्वों को एक निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग द्वारा बने पदार्थ को क्या कहते हैं, यौगिक कहते हैं, ठीक है। यानी कि दो या दो से अधिक तत्व, तत्वों में हम क्या क्या बोले, जैसे कि सोडियम हो गया, है ना, और क्लोरीन हो गया, ये सब क्या है हमारा सब तत्व है। सोडियम, क्लोरीन, लोहा, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, ये आप देखे होंगे पीरियोडिक टेबल में, अगर नहीं देखे तो गूगल पे आप एक बार सर्च कर लो, ठीक है, पीरियोडिक टेबल, ठीक है। अब देखो यहाँ पे दो या दो से अधिक तत्व, देखो एक तत्व, दो तत्व, और भी कोई तत्व मिला लो तीसरा तत्व, चलो दो ही तत्वों को एक निश्चित अनुपात में अगर इसका रासायनिक संयोग द्वारा बने पदार्थ को क्या बोलेंगे, यौगिक कहेंगे। जैसे कि Na और Cl को अगर हम मिला देते हैं, सोडियम को, सोडियम धातु है, है ना, और क्लोरीन को, दोनों को अगर हम मिला देते हैं बच्चों, तो यहाँ पे क्या हो जाता है, NaCl बन जाता है। क्या बन जाता है, NaCl। अब ये जो पदार्थ बन गया ना, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, यौगिक कहेंगे। क्लियर हुआ, ठीक है। जब दो तत्वों को मिलाकर, दो या दो से अधिक तत्वों को मिलाकर कोई नया पदार्थ जो बनता है ना, जो उसके संयोग से जो बना पदार्थ को हम लोग क्या कहेंगे, यौगिक कहेंगे। चलो क्लियर हो गया यौगिक। चलो अब आगे देखते हैं हम लोग मिश्रण क्या होता है। ठीक है, अब देखिए मिश्रण क्या होता है। तो मिश्रण दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक को में को किसी भी अनुपात में मिलाने से बना पदार्थ को अवयवों के गुण वर्तमान हो मिश्रण कहलाता है। ठीक है, यानी कि दो या दो से अधिक तत्व बोलो या यौगिक बोलो, ठीक है, अगर दोनों को अगर हम मिला देते हैं तो क्या हो जाता है हमारा, आ, मिलाने से बना पदार्थ में जो वर्तमान होता है वो हमारा क्या होता है, मिश्रण होता है। जैसे कि अगर आप मान लेते हो तो चीनी और पानी का कोई शरबत मिला दो, मतलब कि बना दो, शरबत बना दो, चीनी और पानी मिला दो, तो ये क्या हो गया, मिश्रण हो गया ना। अब दोनों को घोल दो तो क्या हो गया, मिश्रण। ठीक है, तो ये मिश्रण हो गया। ठीक है, आप डेफिनेशन को एक बार अच्छे से रीड कर लो और इसको नोट डाउन कर लो। जितना भी बता रहे बच्चों सभी नोट डाउन करते जाइए आप लोग। ठीक है, चलिए इसके बाद हम लोग आगे आते हैं। मिश्रण, मिश्रण तो समझ में आ गया। अब मिश्रण के प्रकार क्या क्या हो सकते हैं, तो मिश्रण के दो प्रकार हैं, एक है समांगी मिश्रण, एक विषमांगी मिश्रण। ठीक है, अब ये समांगी मिश्रण क्या होता है, विषमांगी मिश्रण क्या होता है, आइए अब हम लोग इसको देखते हैं। तो समांगी मिश्रण, वे मिश्रण जिनमें पदार्थ परस्पर पूर्ण रूप से मिश्रित होते हैं, एक दूसरे से अविभेद्य होते हैं, समांगी मिश्रण कहलाते हैं। ठीक है, यानी कि जो पूरा पूरा मिल जाए, है ना, जैसे नमक और पानी को अगर हम मिला देते तो मिलता है कि नहीं पूरा, बताओ। नमक का जलीय विलयन को अगर हम मिलाते तो मिल जाता है, चीनी और पानी को मिला दो तो भी मिल गया। तो ये हमारा क्या हो गया, समांगी मिश्रण, जो पूरा घुल जाता है उसमें, मतलब मिल जाता है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, समांगी मिश्रण कहेंगे। क्लियर हुआ। अब विषमांगी मिश्रण जस्ट इसका अपोजिट होता है। ठीक है, देखो विषमांगी मिश्रण, वे मिश्रण जिसमें पदार्थ पृथक रहते हैं और एक पदार्थ छोटे कणों, छोटी छोटी बूंदों अथवा बुलबुले के रूप में दूसरे पदार्थ में हर जगह फैला रहता है, विषमांगी मिश्रण कहलाता है। इसमें पदार्थ के अलग अलग दिखाई देते हैं, यानी कि जो पदार्थ जो है मिला नहीं, ठीक है, एकदम जैसे कि हम पानी और मिट्टी तेल को अगर मिला देते हैं तो क्या मिलता है वो बताओ। तेल क्या है, तेल ऊपर हो जाता है, है ना, तेल क्या होता है ऊपर होता है, पानी नीचे हो जाता है, ठीक है, तो मिलता है ऐसा तो नहीं, तो इसको क्या बोलेंगे, विषमांगी मिश्रण, जो नहीं घुलता है, जो नहीं मिलता है। जैसे में आप एक और ले लेते हैं, पानी और रेत का मिश्रण, बालू और पानी को डाल दो, क्या मिलेगा वो, क्या घुलेगा, और वही रेत के जगह में आप नमक डाल दो तो मिल जाएगा, तो वो हो जाएगा समांगी मिश्रण जो मिल जाएगा सो, और जो नहीं मिलेगा उसको क्या बोलेंगे, विषमांगी मिश्रण। क्लियर हो गया, ठीक है, विषमांगी मिश्रण जो घुलता नहीं है, समांगी मिश्रण जो घुलता है। ठीक है, चलो आगे आते हैं अब हम लोग, ये विलयन क्या होता है। ठीक है, इसी तरह से आप लोग को नोट करना है, ठीक है, कॉपी में इसी तरह से एक ब्लैक पेन से यहाँ लिख लेना है, इधर से ब्लू पेन से आप लोग अच्छा से नोट डाउन करते जाइए, ठीक है। क्योंकि यहीं से आप लोग का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है, अगर ये क्लियर है तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोग का कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता है। चलिए इसके बाद देखते हैं विलयन। दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं, ठीक है। दो या दो से अधिक पदार्थों को समांगी मिश्रण को क्या बोलेंगे? मिलन कहेंगे। यानी कि दो या दो से अधिक पदार्थ को हम लोग अगर मिला देते हैं और अगर समांगी मिश्रण है वो, जैसे कि चीनी और पानी का घोल, चीनी और पानी का घोल, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? चीनी और पानी जब घोल जाएगा तो हम लोग विलयन कहेंगे। मतलब कि ये जो बना पदार्थ है चीनी और पानी, तो उसको विलयन है। अब नींबू पानी क्या है? विलयन है। और भी कुछ ले लो, नमक पानी क्या है? विलयन है। तो क्लियर हुआ, ठीक है। दो या दो से अधिक समांगी मिश्रण को क्या कहेंगे? विलयन कहेंगे। अब यह देखिए यहाँ पे विलयन के कणों का व्यास जो होता है एक नैनोमीटर होता है, ठीक है। अगर बात करें तो टेन का पावर माइनस नाइन मीटर, ठीक है, से भी ये क्या होता है? छोटा होता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा आप लोग, वन नैनोमीटर से भी क्या होता है? छोटा होता है। वन नैनोमीटर मतलब कि टेन का पावर माइनस नाइन मीटर, ठीक है। क्लियर हो गया। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं ये विलयन का प्रकार क्या-क्या हो सकते हैं। तो विलयन के प्रकार, विलयन दो प्रकार के होते हैं, पहला विलय, दूसरा विलायक, ठीक है। तो ये विलय क्या है और विलायक क्या है, अब इसको हम लोग समझते हैं। तो विलय, विलयन की वह घटक जो विलायक में घुला होता है उसे क्या कहेंगे? विलय कहेंगे, ठीक है। समझ में आया? नहीं आया, फिर से समझाते हैं। देखो एक हो गया हम मान लो यहाँ पे नमक और दूसरा हो गया पानी, क्या हो गया दूसरा? पानी। अब दोनों को हम मिला देते हैं तो जो पदार्थ यहाँ पे जो घुलता है, ठीक है, वही चीज बोल रहे हैं ना, जो विलायक में घुला होता है उसे विलय कहते हैं। तो यहाँ पे विलय कौन सा हो गया? नमक हो गया विलय, क्या हो गया? विलय। और विलायक क्या हो गया? पानी हो गया, ठीक है। विलायक क्या हो गया? पानी, विलायक, विलायक हो गया पानी। क्लियर हुआ? एक बार फिर से पढ़ते हैं, समझ में आ जाएगा। विलयन की वह घटक जो विलायक में घुला होता है, तो क्या हो सकता है? नमक हो गया, पान, चीनी हो गया, ये सब क्या है हमारा विलय है। जो विलयन में जो घुलता है, जो घुलता है उसको हम लोग क्या बोलेंगे? विलय। और जो घोलता है उसको बोलेंगे विलायक। विलयन की वह घटक जिसकी मात्रा दूसरे से अधिक होती है, बिल्कुल होती है। जैसे हम ले लो चीनी और पानी, चीनी और पानी। अब बताओ पानी की मात्रा ज़्यादा रखें या चीनी की मात्रा? तो पानी की मात्रा ज़्यादा रखेंगे, है ना। वही चीज़ बोल रहे हैं, जिसकी मात्रा दूसरे से अधिक होती है उसी को क्या, क्या बोलेंगे? विलायक कहेंगे, है ना। जो दूसरे घटक का विलयन में मिलाता है उसको क्या बोलेंगे? विलायक। तो यहाँ पे विलायक पानी हो गया, विलयन, विलय क्या हो गया? चीनी हो गया, ठीक है। इसी तरह से नींबू और पानी में अगर लेंगे तो नींबू क्या हो जाएगा? विलय हो जाएगा, और पानी क्या हो जाएगा? विलायक हो जाएगा, ठीक है। चलो ये क्लियर हो गया। इसके बाद देखते हैं, अगर एक और पॉइंट अगर बनाना चाहें तो ऐसे बोल सकते हैं, विलय की जो मात्रा होती है एकदम कम होती है। विलय की मात्रा क्या होती है? विलय की मात्रा क्या होती है? कम होती है, ठीक है। और विलायक की मात्रा क्या होती है? अधिक होती है। विलायक की मात्रा अधिक होती है। ठीक है, क्लियर हो गया। चलो इसके बाद हम लोग नेक्स्ट पढ़ते हैं, क्या है विलयन की सांद्रता, ये क्या है। ठीक है, तो विलयन की सांद्रता विलायक की मात्रा में घुले हुए विलय पदार्थ की मात्रा का जो विलयन के दी हुई मात्रा में उपस्थित है विलयन की सांद्रता कहलाती है। यानी कि विलायक की मात्रा में घुले विलय की पदार्थ की मात्रा, यानी कि विलय की पदार्थ की मात्रा कितना परसेंट है, उस परसेंटेज को हम लोग, ठीक है, उस अनुपात को हम लोग क्या बोलेंगे, विलयन की सांद्रता। वही चीज बोल रहा है, विलायक की मात्रा में जो घुले हुए विलय पदार्थ की मात्रा को जो विलयन के किसी दी हुई मात्रा में उपस्थित हो उसे विलयन की सांद्रता कहते हैं। ठीक है, अगर बात करें विलयन की सांद्रता का फॉर्मूला क्या है, तो विलय की मात्रा जितना और विलायक की मात्रा डिवाइड में हम लोग लिख देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, विलयन की सांद्रता हो जाएगा। ठीक है, मतलब विलायक की मात्रा में घुले हुए जो विलय पदार्थ की जितनी मात्रा है ना, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, विलयन की सांद्रता कहते हैं। विलायक विलय तो आप लोग को पता है। ठीक है, चलो इसके बाद हम लोग देखते हैं संतृप्त विलयन क्या है। ठीक है, तो संतृप्त विलयन, संतृप्त विलयन किसी विशेष तापमान पर कोई विलयन जितने अधिकतम विलय घोलने में सक्षम हो उसे संतृप्त विलयन कहते हैं। ठीक है, अब एक बार असंतृप्त भी पढ़ लो, उसके बाद दोनों समझा देते हैं। ठीक है, असंतृप्त विलयन, यदि एक विलयन में विलय पदार्थ की मात्रा संतृप्तता से कम हो तो उसे असंतृप्त विलयन कहेंगे। देखो समझाते संतृप्त विलयन क्या होता है। जैसे कि एक ले लो यहाँ पे चीनी, चीनी को और पानी को, चीनी और पानी ले लो और दोनों को गर्म करो, तो चीनी और पानी तब तक मिलेगा, एक ऐसा टाइम आ जाएगा जब चीनी नहीं उसमें घुलने लगेगा। ठीक है, जैसे चीनी और पानी को तुम मिलाओ, ठीक है, ऐसे अभी गर्म मत करो, चीनी और पानी को मिलाओ, तो चीनी डालते जाओ, घोलते जाओ, घोलते जाओ, घोलते जाओ, एक ऐसा टाइम आएगा, एक ऐसा टाइम आएगा जब चीनी घुलना नहीं लगेगा। तो इसको घोलने के लिए फिर क्या करेंगे हम लोग, इसमें ताप डालेंगे, यानी कि गर्म करेंगे, तब फिर वो चीनी घुलेगा। और आप चाहेंगे चीनी को घोलते जाओ घोलते जाओ, तो एक ऐसा टाइम आएगा जब वो चीनी नहीं घुलेगा, क्योंकि उसके कण तो पूरे भर जाएंगे ना, तो यहाँ पे चीनी फिर नहीं घुलने लगेगा। ठीक है, तो यही क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, तो कि जब तक वो उसका अधिकतम, ठीक है, चीनी का अधिकतम सक्षम घोलने की जो सक्षम होता है, अगर उतना पहुंच जाए तो उसी को हम बोलेंगे संतृप्त विलयन। समझ में आ रहा है? ठीक है, कि चीनी और पानी को जब मिलाएंगे तो एक ऐसा टाइम आएगा जब चीनी नहीं घुलने लगेगा। चीनी डालते जाओ, डालते जाओ, डालते जाओ और घोलते जाओ, तो एक ऐसा टाइम आएगा जब चीनी नहीं घुलने लगेगा, चीनी उसी का उसी तरह से रह जाएगा। ठीक है, तो वही अधिकतम सक्षम जो उसमें है, कैपेसिटी है, उसी को हम लोग बोलेंगे संतृप्त विलयन। ठीक है, असंतृप्त विलयन इसका उल्टा होता है। ठीक है, यदि एक विलयन में विलेय पदार्थ की मात्रा संतृप्तता से क्या हो, कम हो, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, असंतृप्त विलयन। क्लियर हो गया। इसके बाद देखते हैं हम लोग निलंबन क्या है।
निलंबन एक विसमांगी मिश्रण है, ठीक है। क्या है निलंबन? एक विसमांगी मिश्रण, मतलब कि निलंबन घुलता ही नहीं है, विसमांगी मतलब घुलता नहीं है, जिसमें विलय के कण घुलते नहीं हैं बल्कि पूरे माध्यम में बहुमात्रा में निलंबित रहते हैं, जैसे गंदला पानी, बुरादा जल का मिश्रण, चौक पाउडर जल का मिश्रण, चौक पाउडर और जल का मिश्रण। मतलब कि क्या है, निलंबन उसको बोलेंगे जो घुलता ही नहीं है, ठीक है। जैसे गंदा पानी, गंदा पानी अगर हम लोग देखें तो उसमें कण क्या है, दौड़ते रहते हैं इधर उधर इधर उधर इधर उधर इधर उधर, है ना। तो वो क्या है हमारा, कभी घुलता है क्या, नहीं घुलता। बुरादा जल, अब बुरादा ले लो और जल को मिलाओ, बताओ घुलेगा, बताओ नहीं ना घुलेगा। तो ये क्या हो गया, निलंबन हो गया। चौक और चौक पाउडर और जल, चौक पाउडर जो होता है, जो आप इसके स्कूल में जो यूज़ किया जाता है चौक पाउडर, उसको चौक को पीस लो और उसके बाद से जल में घोलो तो नहीं घुलेगा, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, निलंबन, ठीक है। निलंबन एक विसमांगी मिश्रण है जिसमें विलय के कण घुलते नहीं हैं बल्कि पूरे माध्यम में बहुमात्रा में निलंबित होते रहते हैं, घूमते रहते हैं इधर उधर, लेकिन घुलता नहीं है, ठीक है। इसको हम क्या बोलेंगे, निलंबन कहेंगे। आगे देखते हैं हम लोग निलंबन के क्या क्या गुणधर्म है, ठीक है, क्या क्या इसका फीचर है, क्या क्या इसमें है फीचर्स, ठीक है, विशेषता। तो देखो पहला नंबर, यह एक विषमांगी मिश्रण है, तो आप लोग को पता है चूंकि ये तो घुलता नहीं निलंबन, तो ये विषमांगी मिश्रण है। दूसरा, यह कौन नंगे आंखों से देखे जा सकते हैं, ठीक है, कौन आंखें यहाँ नहीं होगा, नंगे आंखों होगा, ठीक है, नंगे आंखों से, यह नंगे आंखों से देखा जा सकता है, मतलब कि आसानी से हमको देख सकते हैं, ठीक है। यानी कि अगर बात करें तो ये कण यहाँ पे नंगे आंखों से भी लिख सकते हैं या फिर कण को, है ना। चलो यहाँ पे हम कण लिख देते हैं, ठीक है, ये कण, कौन के जगह में कण लिखना, ठीक है, क्या लिखेंगे, कण। इसमें क्या है कि कण को हम देख सकते हैं आराम से, बिल्कुल देख सकते हैं। पूरा आधार जल को मिला तो नहीं देख सकते हैं, देख सकते हैं, है ना। इसके बाद इसे शांत छोड़ देने पर इसके कण नीचे बैठ जाते हैं, अर्थात निलंबन अस्थायी होते हैं, ठीक है। यानी कि अगर इसको हम कुछ देर बुरादा, ये क्या बोलते हैं, गंदला पानी को अगर हम कुछ देर छोड़ देते हैं तो वो उसका कण क्या है, जो विलय है, विलय क्या होता है, धीरे धीरे बैठ जाता है, ठीक है, अर्थात निलंबन अस्थायी होते हैं, ठीक, क्लियर। उसके बाद देखो इस मिश्रण को छानन, चानन, ये छानन होगा, है ना, छानन विधि से अलग किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है, ठीक है। उसमें किप वगैरह लगा के आप अलग अलग कर सकते हैं, गंदला पानी में कन को अलग निकाल दो और उसको अलग निकाल दो, तो छानन विधि से इसको अलग किया जा सकता है, ठीक है। और बुरादा जल को अगर रहा तो बुरादा जल भी छानो, चाहे छन्नी, ये जो छन्नी होता है उससे लगा के छानो तो भी हो जाएगा, है ना। जैसे एक ले लो बर्तन और बुरादा जल एक और बर्तन में है, यहाँ पे छन्नी लगा दो और यहाँ से डालो तो बुरादा क्या हो जाएगा, ऊपर रह जाएगा, है ना, तो और बाकी पानी नीचे हो जाएगा, तो ये छन सकते हैं हम लोग। क्लियर हो गया निलंबन का गुणधर्म।
अब आते हैं हम लोग कोलाइड विलयन क्या है ये। कोलाइड विलयन यह एक विसमांगी मिश्रण है। क्या है? विसमांगी मिश्रण, मतलब कि ये भी घुलता नहीं है, ठीक है, जिसमें, जिसमें विलय के कणों का आकार जो होता है वन एम एम, ठीक है, और सौ एम एम के बीच होता है, कोलाइड विलयन कहलाता है। जैसे दूध, गोंद, जेली, ठीक है, यानी कि जिसमें विलय के कणों का आकार कितना होता है वन एम एम और सौ एम एम के बीच होता है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? कोलाइड विलयन कहेंगे। क्लियर हो गया? ठीक है, तो ये दूध और गोंद जेली इस तरह से हम लोग बोल सकते हैं। जेली आप लोग देखे भी होंगे, है ना, तो ये चीज़ हो गया, दूध, गोंद, जेली, ये सब हमारा कोलाइड विलयन है। इसके बाद देखते हैं हम लोग कोलाइड के गुणधर्म क्या क्या है। तो देखो पहला नंबर इसमें कोलाइड का गुणधर्म, यह एक विसमांगी मिश्रण है। क्या है? विसमांगी मिश्रण, मतलब कि ये घुलता नहीं है, ठीक है। उसके बाद दूसरा, कोलाइड के कणों का आकार इतना छोटा होता है कि वह अलग रूपों में आंखों द्वारा नहीं देखे जा सकते हैं। मतलब कि कोलाइड के कण क्या है, निलंबन का कण को हम आंख से देख सकते हैं, लेकिन कोलाइड का कण तो घुलता नहीं है, लेकिन फिर भी उसको हम लोग आंखों से नहीं देख सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं इसके बाद, यह छानन विधि द्वारा मिश्रण को अलग नहीं किए जा सकते। देखो निलंबन जस्ट इसका उल्टा था, उसको छानन विधि से अलग कर सकते थे और इसको हम लोग छानन विधि से अलग नहीं कर सकते हैं। इसको छान छोड़ देने पर कण, कण होगा ना, कण तल पर नहीं बैठते, ठीक है, यानी, यानी यह अस्थाई होते हैं। क्लियर हो गया? ठीक है, तो इसके भी गुणधर्म आप लोगों को क्लियर हो गया। अब आते हैं हम लोग टिंडल प्रभाव, ये क्या है? टिंडल प्रभाव, कोलाइड के कणों का छोटे आकार के कारण हम इसे आंखों से नहीं देख सकते हैं, परंतु यह कण प्रकाश की किरण को आसानी से फैला दे, देते हैं। इस प्रकार की किरण को टिंडल प्रभाव कहलाता है। देखो इसका एक अच्छा सा एग्जाम्पल देते हैं आप लोग को। अगर घर में आप लोग का कोई घर होगा, उसमें से अगर कहीं पे भी एक होल होगा, छेद होगा कहीं पे, तो वहाँ से अगर सूरज आता होगा तो देखे होंगे सूरज, जब वहाँ सूरज के किरण आता है तो वहाँ पे बहुत सारे कण जो होते हैं हम लोग देखते हैं, जो वहाँ से प्रकाश आता है उसमें हम लोग बहुत सारे कण को देखते हैं, ठीक है। तो ये क्या करता है, प्रकाश को फैला देता है। ये हम लोग देखो देख रहे हैं ना, जो सूरज के प्रकाश जो हमारे पास आया, ठीक है, वो क्या है, कण के कारण ही इधर उधर फैलता है। मतलब जितना प्रकाश जो घर में फैला वो कण के कारण ही फैलता है, ठीक है। इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, टिंडल प्रभाव। इसको हम लोग देखना चाहें तो उस टाइप से देख सकते हैं। जब सूरज का किरण आता है तो आप गौर से देखेंगे घर तरफ तो कण धीरे धीरे ऐसे ऐसे उड़ता रहता है, है ना। तो देखो एक बार फिर से पढ़ते हैं, कोलाइड कणों के छोटे आकार के कारण हम इसे आंखों से नहीं देख सकते, परंतु यह कण प्रकाश की किरण को आसानी से फैला देते हैं। इस प्रकाश की किरण को क्या कह, फैलाना को क्या बोलते हैं हम लोग, टिंडल प्रभाव कहते हैं, मतलब, ठीक है। चलो इसके बाद आते हैं हम लोग भौतिक परिवर्तन।
ये भौतिक परिवर्तन क्या होता है, ठीक है। पदार्थ में होने वाला वह परिवर्तन जिसमें केवल उसकी भौतिक अवस्था में परिवर्तन होता है तथा उसके रासायनिक गुण अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं होता है, भौतिक परिवर्तन कहलाता है। मतलब कि भौतिक परिवर्तन वह परिवर्तन जो उसकी भौतिक अवस्था को सिर्फ चेंज करे लेकिन उसका रासायनिक गुण ना चेंज हो, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, भौतिक परिवर्तन। जैसे समझो, जैसे में शक्कर का पानी में घुलना, पानी और शक्कर को अगर हम घोल देते हैं तो उसका भौतिक परिवर्तन हुआ, ना कि उसका रासायनिक परिवर्तन। क्योंकि देखो भौतिक परिवर्तन का मतलब सीधा सम-, समझो तुम लोग, ठीक है, समझो कि भौतिक परिवर्तन जो है कि अगर वो चेंज हो गया, परिवर्तन मतलब चेंजेज होना है ना, अगर वो चेंज हो गया तो फिर वो पुनः अवस्था में आ सकता है, पुनः अपने जगह पे आ सकता है। जैसे मोम का पिघलना, मोमबत्ती को अगर हम पिघला देते हैं तो क्या फिर से वो मोम नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेगा, है ना। तो ये चीज़ हो गया। कांच का टुकड़ा टूटना, देखो कांच तो कांच ही ना रहेगा, टूट जाएगा कितनों भी, लेकिन कांच ही ना रहेगा, तो ये क्या हो गया, भौतिक परिवर्तन। पानी का जमना, सबसे अच्छा एग्जाम्पल भौतिक परिवर्तन का पानी है, ठीक है। कैसे पानी है, देखो पानी को जमा दो, बर्फ बन गया, क्या बन गया, बर्फ बन गया। फिर बर्फ को फिर ये कर दो, ठंडा कर दो तो फिर पानी बन गया। फिर उसको फिर गर्म कर देंगे तो फिर क्या हो जाएगा, भाप बन जाएगा। लेकिन देखो उसका भौतिक परिवर्तन में कोई चेंज हो रहा है, भौतिक परिवर्तन में चेंज हो रहा है, क्या उसके रासायनिक परिवर्तन में कोई चेंज हो रहा है? नहीं हो रहा है। तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, भौतिक परिवर्तन, ठीक है। अब इसी का उल्टा क्या होता है, रासायनिक परिवर्तन। रासायनिक परिवर्तन ऐसा परिवर्तन जिसमें नए गुण वाले पदार्थ का निर्माण होता है, रासायनिक परिवर्तन कहलाता है, ठीक है। मतलब ऐसा परिवर्तन जिसमें नए गुण वाले पदार्थ का निर्माण होता है, रासायनिक परिवर्तन। और इसमें क्या है कि पुनः उस पदार्थ को प्राप्त नहीं किया जा सकता है, ठीक है। रासायनिक परिवर्तन मतलब केमिकल रिएक्शन। इसमें क्या होता है, केमिकल चेंजेस में अगर देखें तो जिस लोहे में जंग लग गया, तो बताओ जो जंग लग गया तो जंग को हम फिर से इसको हम बना सकते हैं, बताओ तो लोहा बना सकते हैं? नहीं ना बना सकते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, रासायनिक परिवर्तन। अच्छा, दूध से दही बनना, दूध से दही बन गया, ठीक है, बैक्टीरिया के कारण बन गया, दूध से दही बन गया। क्या फिर हम दही से दूध को बना सकते हैं? दही से दूध नहीं बना सकते हैं। तो ये क्या हो गया हमारा रासायनिक परिवर्तन, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये इत्यादि हमारा का हो जाएगा। इसके बाद हम लोग देखते हैं मिश्रण को पृथक करने का तरीके। आपसे क्या हुआ, कुछ मिस्टेक कर गया, कुछ गलती कर गया, क्या किया कि आप चीनी और दाल को मिला दिए, ठीक है, या फिर कुछ भी कपूर और नमक को मिला दिए, तो इसको अलग कैसे करेंगे वही तरीका को हम लोग अब सीखने वाले हैं। आइए हम इसके तरीके को सीखते हैं, कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं। तो सबसे पहला नंबर में आता है वाष्पीकरण। तो वाष्पीकरण भी एक ऐसा विधि है जिसमें हम लोग कोई भी चीज़ को पृथक कर सकते हैं। अगर उन लोग मिल गया है तो हम लोग उसको पृथक कर सकते हैं, मतलब अलग कर सकते हैं। इस विधि में द्रव पदार्थ को गर्म करके वाष्पीकृत कर दिया जाता है और मिश्रण के बाद कण शेष रह जाते हैं, ठीक है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है दोस्तों कि अगर नमक और पानी, नमक और पानी आप लोग का है मिला हुआ, ठीक है। जब नमक और पानी जब मिला हुआ है तो इसको हम लोग अलग करना है, तो क्या करेंगे हम लोग, इसको सीधा सीधी जाके गैस पे चढ़ा देंगे, गर्म कर देंगे। और गर्म करने पे क्या होगा, पानी से धीरे से एकदम ऊपर वाष्पीकृत हो जाएगा, मतलब उड़ जाएगा, और नमक का जो शेष रह जाएगा, ठीक है, वो आपके बर्तन में साइड साइड में चिपक जाएंगे। अगर नमक की मात्रा ज़्यादा है तो नीचे कण बैठ जाएंगे, ठीक है, और नमक की मात्रा अगर कम है तो आपके साइड साइड में वाइट वाइट कलर का हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, वाष्पीकरण से हम नमक और पानी को अलग कर दिए। और भी इसके उदाहरण जो है समुद्री जल से नमक प्राप्त करने में। अच्छा, समुद्री जल तो पता है आप लोग को नमकीन होता है, अब वहाँ से भी तो नमक प्राप्त किया जाता है, तो कैसे किया जाता है, वो भी तो वाष्पीकरण से ही किया जाता है ना। क्या किया जाता है, वाष्पीकरण से ही किया जाता है, मतलब कि वाष्प बनाकर जल को उड़ा दिया जाता है और जो नमक शेष बच जाता है उसको फिर घर में यूज़ किया जाता है, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग आते हैं अपकेंद्रीकरण। अपकेंद्रीकरण भी एक विधि है ये मिश्रण को अलग करने में। तो यह वह विधि है जिसमें एक अपकेंद्रीय यंत्र का प्रयोग किया जाता है जो कि एक प्रकार का मथनी या मिक्सी होती है, जिसे मिश्रण में तेजी से घुमाया जाता है तो भारी कण नीचे बैठ जाते हैं और हल्के कण ऊपर रह जाते हैं। जैसे कि आप लोग देखे होंगे राधा कृष्णा, ठीक है, तो उसमें जो कृष्ण की माँ है, ठीक है, यशोदा, वो क्या करती है, जो दूध को है उसको मथती है, ठीक है, एक मथने वाला होता है, ठीक है, डंडा, उसको गोल गोल वो घुमाती है, और गोल गोल घुमाती है जब, तो उसके जो भी दूध यहाँ पे है, ठीक है, दही है, उसके जो कण है नीचे बैठ जाते हैं, भारी कण नीचे बैठ जाते हैं और हल्के कण ऊपर उड़ जाते हैं। और जो हल्का कण होता है ना बच्चों, यही हमारा क्या होता है, मक्खन होता है, ठीक है। यही जो यशोदा माँ यही करते थे, ठीक है, मक्खन को साइड साइड में जब आ जाता था तो उसको हाथ से कच के इधर साइड में कर देते थे, वो हमारा क्या हो जाता था, मक्खन हो जाता था, ठीक है। और यही मक्खन को श्री कृष्ण चुरा चुरा के खाते थे, ठीक है, याद आ रहा है ना। चलो, तो ये हमारा अपकेंद्रीकरण होता है। इसके और भी एग्जाम्पल हो सकते हैं, जैसे कि जांच प्रयोगशाला में रक्त व मूत्र के जांच में इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और क्या है, डेयरी या क्रीम के मक्खन निकालने की प्रक्रिया में भी इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है, मक्खन निकालने की प्रक्रिया में। जैसे कि देखो आप लोग का जो मार्केट में दूध आता है वो तीन तरह से आता है, ठीक है। एक में मक्खन निकाल लिया जाता है तो वो कम रेट में आता है, और जिसमें मक्खन रहता है उसमें क्या होता है, रेट थोड़ा ज़्यादा होता है, ठीक है। तो समझ में आ रहा है मक्खन कैसे निकाला जाता है, अपकेंद्रीकरण विधि से। और भी बहुत सारे यहाँ पे अपकेंद्रीकरण से बहुत सारे चीज़ को हम लोग पृथक कर सकते हैं, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग देखते हैं अगला। अच्छा, इसका एक और है कपड़े धोने की मशीन में, जो वॉशिंग मशीन जो आप लोग का चलता है तो वहाँ भी ये अपकेंद्रीकरण प्रभाव होता है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं अगला, पृथक पृथक्करण विधि। ये पृथक्करण विधि एक तरह से हम लोग देखें तो छानन विधि ही है, ठीक है। छानन विधि का ही दूसरा नाम अगर देखें तो पृथक्करण विधि, यानी कि अलग अलग करना। इस विधि के द्वारा दो अघुलनशील द्रवों मिश्रण को अलग किया जाता है।
पृथक्करण के सिद्धांत के अनुसार आपस में नहीं मिल, मिलाने वाले द्रव अपने घनत्व के अनुसार विभिन्न परतों पर पृथक हो जाते हैं। मतलब पृथक्करण विधि में आप लोग को डायरेक्ट समझना, जो दो अघुलनशील द्रव है, मतलब कि वो घुलता ही नहीं है, ठीक है, उसको हम लोग अलग कैसे करेंगे, ठीक है। तो इसका एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग कि अगर चाय आप बनाते हैं, क्या बनाते हैं, चाय, चाय और चायपत्ती को अगर अलग करना चाहें तो कौन से विधि से अलग करेंगे, उसमें छन्नी लगा लेंगे और अलग कर देंगे। चाय होगा नीचे आ जाएगा और जो चायपत्ती होगा वो ऊपर आ जाएगा। तो ये पृथक्करण विधि है एक तरह से। दूसरा अगर हम लोग देखें तो जल और तेल, जल और तेल को अगर हम अलग करेंगे तो ये पृथक्करण विधि से ही हम लोग क्या करेंगे, इसको अलग करेंगे, ठीक है। अघुलनशील, देखो जल और तेल कभी घुलता है क्या नहीं, तो वो अघुलनशील है और इसको पृथक पृथक करने में हम लोग इस विधि का प्रयोग करेंगे, ठीक है, पृथक्करण विधि। उसके बाद देखते हैं दूसरा, धातु शोधन के दौरान लोहे को पृथक करने में, धातु शोधन के दौरान आप लोग लोहा को पृथक करने में पृथक्करण विधि का प्रयोग करेंगे, ठीक है। इसके बाद देते हैं ऊर्ध्वपातन विधि, ठीक है। ऊर्ध्वपातन अगर आप लोग को समझ में आ रहा है तो ऊर्ध्वपातन विधि आप लोग के लिए कुछ है ही नहीं, ठीक है। जैसे देखो, इस विधि के द्वारा ऊर्ध्वपातित होने वाले पदार्थों को ऊर्ध्वपातित ना होने वाले अशुद्धियों से अलग करने के लिए उपयोग किया जाता है। मतलब ऊर्ध्वपातन मतलब क्या बताया था आप लोग को, ठोस से डायरेक्ट गैस में चेंज हो जाना, ठोस से डायरेक्ट जो गैस में चेंज हो जाता है उसी को तो हम लोग ऊर्ध्वपातन कहते थे, याद आ रहा है, ठीक है। जो कपूर को उड़ा के डायरेक्ट गैस कर दिए थे हम लोग, है ना, तो वही हमारा ऊर्ध्वपातन हो रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि दो ऐसा मिश्रण जिसमें एक जो है ऊर्ध्वपातित हो जाता है और एक ऊर्ध्वपातित नहीं होता, मतलब ठोस से द्रव, ठोस से गैस बन जाता है एक पदार्थ और दूसरा जो पदार्थ जो मिला हुआ है वो नहीं बनता है। तो उसको हम लोग क्या करेंगे, देखो क्या क्या करेंगे, अलग करने में किया जाता है। कुछ उत्पादित होने वाले पदार्थ जैसे अमोनियम क्लोराइड, कपूर, नेफ्थलीन और एंथ्रासीन के उदाहरण है। मतलब ये क्या करते हैं, ठोस से डायरेक्ट गैस में चेंज हो जाते हैं, जैसे अमोनियम क्लोराइड और कपूर हो गया, नेफ्थलीन हो गया, जो आपके टॉयलेट में, बाथरूम में वहाँ पे यूज़ किया जाता है, जो नेफ्थलीन जो सेंट के लिए प्रयोग किया जाता है नेफ्थलीन, ठीक है। और ये हो गया हम लोग का, और कपूर हो गया, जैसे कि आप देख सकते हैं ओडोनिल हो गया, वो भी गायब हो जाता है अचानक, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कि अगर आप नमक, नमक और कपूर को मिला दो, दोनों वाइट कलर का होता है, दोनों को मिला दो, ठीक है। तो अब दोनों को अलग कैसे करेंगे बताओ, कोई आइडिया नहीं। तो इसको हम लोग ऊर्ध्वपातन विधि से करेंगे। थोड़ा सा क्या करेंगे ना, हल्का सा गर्म कर देंगे, हल्का सा ज़्यादा। अगर आप इसको देखें तो कुछ दिन भी रख देते हैं ना आप, अगर पाँच दिन भी रख देते हैं या दो दिन भी रख देते हैं अपने घर में, अपने कमरे के टेम्परेचर पे भी, तो ये कपूर उड़ जाएगा, सिर्फ नमक का नमक वहाँ पे बच जाएगा, ठीक है। तो इसको तो वाइट वाइट है दोनों, दोनों तो डायरेक्ट अलग नहीं किया जा सकता है। तो आप लोग पास क्या है, ये पढ़ चुके हैं कि कपूर क्या होता है, वो धीरे धीरे ऊर्ध्वपातित हो जाता है, तो आप लोग इसको अलग कर सकते हैं। और भी दूसरा एग्जाम्पल, कपूर और लोहे के बुरादे को अलग करने में, बिल्कुल कपूर और लोहा का बुरादा मिल गया गलती से, मतलब कि कपूर और लोहा का जो बुरादा है, ठीक है, वो मिल गया, तो उसको कैसे अलग करेंगे, छोड़ देंगे, कुछ नहीं करेंगे, ऑटोमेटिक कपूर उड़ जाएगा हवा में, लोहा बच जाएगा, या थोड़ा सा गर्म कर दो तो तुरंत हो जाएगा। चलो इसके बाद देखते हैं हम लोग आगे, आसवन विधि क्या है। जब किसी द्रव में घुलनशील द्रव ठोस अशुद्धि उपस्थिति होती है तो मिश्रण को गर्म किया जाता है और जिससे द्रव वाष्पित हो जाता है और द्रव को इस वाष्प को आगे अन्य किसी पात्र में एकत्रित कर ठंडक मतलब संघनन किया जाता है, जिससे द्रव शुद्ध अवस्था में प्राप्त हो जाता है। ठीक है, यानी कि ऐसा दो अशुद्धि पदार्थ, ठीक है, जो मिश्र हो गया है, ठीक है, वो मिश्र हो गया, तो अब क्या करेंगे, इसको हम लोग गर्म करेंगे। ठीक है, गर्म करेंगे तो जिससे द्रव क्या हो जाता है, वाष्पित हो जाता है। <clears throat> मतलब जो जल्दी से उड़ने वाला है, जो जल्दी वाष्पित होने वाला है वो जल्दी हो जाएगा, और जो बच जाएगा उसे किसी अन्य पात्र में, अन्य बर्तन में क्या किया जाता है, एकत्रित किया जाता है, ठंडा कर दिया जाता है, तो वो क्या हो जाता है, वो जो द्रव है वो हमारा किसमें हो जाता है, शुद्ध अवस्था में प्राप्त हो जाता है। तो ये हमारा आसवन विधि द्वारा होता है। इसके बाद आते हैं हम लोग लास्ट, क्रिस्टलीकरण क्या है। तो क्रिस्टलीकरण का सीधा तात्पर्य यह है कि किसी भी विलयन के मुख्य पदार्थ को क्रिस्टलिक क्रिस्टल के रूप में बाहर निकालने की प्रक्रिया क्रिस्टलीकरण कहलाता है। ठीक है, तो आप लोग को पता होगा कि ठोस जो होता है दो तरह से होता है, दो तरह से देखते हैं, एक होता है क्रिस्टलीकरण, एक नॉन क्रिस्टलीकरण। ठीक है, तो यहीं पे यही चीज़ बता रहा है, क्रिस्टलीकरण सीधा तात्पर्य यह है कि किसी भी विलयन में मुख्य पदार्थ को क्रिस्टल के रूप में बाहर निकालने की प्रक्रिया क्रिस्टलीकरण कहलाती है। ठीक है, अनुप्रयोग अगर देखें तो क्रिस्टलीकरण प्रक्रिया उपयोग में बहुत ही ज़्यादा इंडस्ट्रियल एरिया में उपयोग किया जाता है। मतलब क्रिस्टलीकरण का जो प्रयोग है वो कहाँ किया जाता है, फैक्ट्रियों में ज़्यादा किया जाता है वहाँ पर। ठीक है, चाहे वह छोटे इंडस्ट्रियल एरिया क्यों ना हो, फिर भी वहाँ पर प्रयोग किया जाता है। जैसे खारे जल का नमक प्राप्त करने में क्रिस्टलीकरण का एक उदाहरण है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्रिस्टलीकरण। और भी बहुत सारे ऐसे ऐसे एग्जाम्पल हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। चलो इसके बाद हम लोग ये हमारा पूरा का पूरा आप लोग का खत्म हो गया नोट्स, यहाँ से आप लोग का नोट्स कंप्लीट हो गया। आइए अब हम लोग इसका कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करते हैं। ठीक है, अगर आप नोट्स अच्छा से देखे हैं, पूरा इस वीडियो को पूरा अच्छे से कंप्लीट किए हैं, तो यहाँ पे जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा आप लोग उसको बताना। ठीक है, हम दो दो से तीन तीन सेकेंड टाइम देंगे। चलो इसका सबसे पहले देखिए पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है बच्चों, निम्नलिखित में कौन सा तत्व नहीं है? तो तत्व आप लोग को कितना बताए थे, 118। अब बताइए यहाँ पे से कौन सा तत्व नहीं है। आप लोग को पहले उसी टाइम बताए थे तत्व तीन तरह से बांटा गया, तो बताइए तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों कोलाइड, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग आते हैं इसका दूसरा नंबर सवाल में, ठीक है। दूसरा नंबर सवाल क्या है, निम्नलिखित में कौन शुद्ध पदार्थ नहीं है? तो आप पता ही यहाँ पे सोडियम, सर्वजल, कार्बन डाइऑक्साइड या गंगा जल, तो कौन सा शुद्ध पदार्थ नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों गंगा जल। गंगा जल क्या है? शुद्ध पदार्थ नहीं है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। देखो सोडियम एक तत्व है, स्रावित जल भी हमारा, कार्बन डाइऑक्साइड भी क्या है, तत्व है, तो वो शुद्ध पदार्थ हो गया हमारा। लेकिन गंगा जल में शुद्ध पदार्थ नहीं है, क्योंकि गंगा जल मतलब कि एच टू भी मिला हुआ है उसमें और ऑक्सीजन भी मिला, मतलब कि दो तत्व मिल गया, मतलब कि ये यौगिक हो गया, शुद्ध पदार्थ नहीं हुआ, ठीक है। चलो इसके बाद देखते हैं हम लोग तीसरा नंबर, निम्नलिखित में से शुद्ध पदार्थ कौन है? तो स्रावित जल, गंगा जल, समुद्र जल, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, स्रावित जल, ठीक है, ये क्या आप लोग का शुद्ध पदार्थ है। इसके बाद देखते हैं हम लोग फोर नंबर क्वेश्चन को। चलिए फोर नंबर क्वेश्चन क्या है आप लोग का, निम्नलिखित में कौन अशुद्ध पदार्थ है, ठीक है, तो आपको बताना है यहाँ पे अशुद्ध पदार्थ इसमें से कौन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसमें ऑप्शन है आप लोग का सोडियम, वायु, हाइड्रोजन और अमोनिया। तो अशुद्ध पद-, अशुद्ध पदार्थ जो है दोस्तों इसका आप लोग का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा वायु। वायु क्या है? अशुद्ध पदार्थ है, क्योंकि इसमें बहुत सारे चीज़ होते हैं, ठीक है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे ले लो, अ, नाइट्रोजन भी होता है इसमें वायु में, ऑक्सीजन भी होता है, है ना, कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है, सी ओ टू भी होता है, तो कितने सारे तत्व हैं यहाँ पे। तो हम लोग का ये सब क्या हो जाएगा, अ, अशुद्ध पदार्थ हो जाएगा। शुद्ध पदार्थ में जो एक कण वाले जैसे प्रकृति वाले जो मिलकर संयोग से बने होते हैं उसको शुद्ध पदार्थ बोलते हैं। लेकिन अशुद्ध में क्या है, इसमें बहुत सारे चीज़ बना हुआ है, बहुत सारे, अ, तत्व मिलकर बना हुआ है, तो ये क्या हो गया हमारा अशुद्ध पदार्थ। आप लोगों को पता होगा सोडियम शुद्ध है, हाइड्रोजन भी शुद्ध है, अमोनिया भी शुद्ध है, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्या है फाइव नंबर क्वेश्चन लिखा हुआ है, निम्नलिखित में कौन सा विलयन है, ठीक है, तो इसमें बताना है कौन सा विलयन है, साबुन विलयन, लवण विलयन, चौक जल मिश्रण, स्टार्च विलयन, ठीक है, तो आपको इसमें आंसर बताना सही। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तो बच्चों लवण विलयन। लवण विलयन यानी कि नमक और पानी का घोल, नमक और पानी का घोल हम लोग क्या बोलेंगे, नमक और पानी का घोल को हम लोग बोलेंगे लवणीय विलयन, है ना। तो ये हमारा लवण विलयन जो है ये विलयन है, ठीक है। बाकी साबुन विलयन कुछ नहीं है ऐसा, चौक जल, चौक जल मिलता है क्या, दोनों नहीं मिलता है ना, और स्टार्च विलयन नहीं मिलता है। चलो इसके बाद देखते हैं हम लोग सिक्स नंबर सवाल। तो सिक्स नंबर सवाल आप लोग का बोल रहा है निम्नलिखित में कौन निलंबन है, तो चीनी विलयन, सोडा जल, मट माइला जल, साबुन जल। तो आपको बताना है इसमें राइट आंसर।
तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा मटमैला जल, यानी कि मटमैला जल मतलब कि जो गंदला गंदा जो जल होता है, ठीक है, जो मिट्टी वाला जल होता है उसको हम लोग मटमैला जल बोलते हैं। ये क्या है, निलंबन है, यानी कि चूंकि इसको हम लोग नंगे आंखों से देख सकते हैं, इसको आंखों से, इसके कण को, विलय की मात्रा को हम लोग आंख से देख सकते हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, मटमैला जल निलंबन हो जाएगा। चीनी विलयन को देख सकते हैं, अगर घुल गया तो नहीं, सोडा जल को नहीं, साबुन जल को नहीं देख सकते हैं, लेकिन मटमैला जल को हम लोग आंख से देख सकते हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, निलंबन। चलो इसके बाद हम लोग देखते हैं सेवन नंबर सवाल। तो सेवन नंबर सवाल क्या बोल रहा है, निम्न में कौन मिश्रण है? तो बताइए, चांदी, हाइड्रोजन, जल या वायु। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, वायु। क्या हो जाएगा, वायु। वायु क्या है, मिश्रण है। क्यों मिश्रण है? क्योंकि उसमें क्या है, नाइट्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है, और क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, यानी कितना सारा का यहाँ पे मिश्रण है। तो हम लोग क्या बोलेंगे इसका, वायु क्या है, मिश्रण है, ठीक है। चांदी तो अकेले हो गया, हाइड्रोजन अलग हो गया, जल भी अकेले हो गया, ठीक है। तो हमारा मिश्रण जो है हमारा वायु है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं आठ नंबर सवाल। आठवां सवाल में बोल रहा है निम्न में कौन विषमांगी मिश्रण का उदाहरण है, ठीक है। तो विषमांगी चीनी, चीनी और जल, साधारण नमक और जल, फिटकरी जल, मिट्टी तेल और जल। तो इसका राइट आंसर बताइए आप लोग। विषमांगी मिश्रण वैसा मिश्रण जो घुलता नहीं है। अब बताइए, हिंट्स भी मिल गया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option number D. Option number D, मिट्टी तेल और जल। मिट्टी और तेल और जल क्या कभी मिलता है? नहीं। चीनी जल मिल जाता है, साधारण नमक और जल मिल जाता है, फिटकरी और जल मिल जाता है, लेकिन मिट्टी तेल और जल मिलता है क्या? घुलता है उन लोग? नहीं घुलता है। तो ये ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। चलिए इसके बाद देखते हैं नौ नंबर सवाल। इसमें पूछ रहा है इनमें से कौन उपधातु है? तो बताइए उपधातु कौन सा है, ठीक है। 118 तत्व है, 118 तत्वों में कुछ उपधातु है, कुछ धातु है, कुछ अधातु है। तो सोना क्या है, धातु है। चांदी क्या है, धातु है। अब बताइए यहाँ पे दो ऑप्शन दे दिए, सी और डी, इसमें आप लोग का कौन सा अधातु उपधातु है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option number D. Option number D इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। जमनियम जो है उपधातु है, ठीक है। चलो इसके बाद देखते हैं हम लोग टेन नंबर सवाल। टेन नंबर कह रहा है निम्न में कौन निलंबन है? तो कोको कोला, सोडा जल, धुआं या गोंद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों धुआं। क्या हो जाएगा, धुआं इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये क्या है, निलंबन है, ये घुलता नहीं है, ठीक है। चलो इसके बाद देखते हैं हम लोग इलेवन नंबर, मिश्रण किससे मिलकर बना है? तो देखिए ऑप्शन दिया हुआ एक से या एक से अधिक तत्व शुद्ध तत्वों से, एक या एक से अधिक अशुद्ध तत्वों से, केवल एक ही तत्वों से, या ए और बी दोनों।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। एक या एक से अधिक शुद्ध तत्वों को मिलाकर अगर बात करें तो वो क्या होता है, मिश्रण होता है, ठीक है। एक या एक से अधिक तत्वों को मिलाते हैं तो मिश्रण कहलाता है। चलिए इसके बाद देखते हैं हम लोग ट्वेल्व नंबर सवाल। ट्वेल्व नंबर सवाल कह रहा है सर्वप्रथम तत्व शब्द किसने प्रयोग किया था? तो ऑप्शन है Robert Boyle, Antoine Laurent Lavoisier, Robert Hooke, Albert Einstein. तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Robert Boyle, ठीक है। याद रखिएगा जो तत्व शब्द का जो प्रयोग किए थे, ठीक, वो कौन किए थे, रॉबर्ट बॉयल, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग थर्टीन नंबर सवाल को देखते हैं। चलिए थर्टीन नंबर सवाल क्या कह रहा है, मिश्रण के कौन कौन से प्रकार हैं, ठीक है। तो मिश्रण के आपको बताना है कौन से कौन से प्रकार हैं। तो समांगी मिश्रण, विषमांगी मिश्रण या समांगी मिश्रण या ये भी दोनों। तो ये तो पता होगा आप लोग को मिश्रण कितने भागों में बांटा गया है, दो, समांगी और विषमांगी। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, ए और बी दोनों। क्या हो जाएगा, ए और बी दोनों, ठीक है। चलो इसके बाद देखते हैं हम लोग फोर्टीन नंबर सवाल, शुद्ध पदार्थ किससे मिलकर बना होता है? एक ही प्रकार के कणों से, अलग-अलग प्रकार के कणों से, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा एक ही प्रकार के कणों से, ठीक है। मैंने पहले बताया था शुद्ध पदार्थ किससे मिलकर बना होता है, एक ही प्रकार के कणों से, ठीक है, एक ही प्रकृति वाले कणों से। चलो इसके बाद हम लोग देखते हैं अगला नंबर फिफ्टीन नंबर सवाल क्या कह रहा है, समांगी मिश्रण क्या है? तो समांगी मिश्रण वह मिश्रण जिसकी बनावट समान है, वह मिश्रण जिसकी बनावट असमान हो, या ए और बी दोनों, या वह मिश्रण जिसकी कोई बनावट ही नहीं हो। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वह मिश्रण जिसकी बनावट समान हो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, समांगी मिश्रण कहेंगे, ठीक है। और इसी तरह से इसका उल्टा सवाल कर दिया कि विषमांगी मिश्रण क्या है, तो हम बोलेंगे वह मिश्रण जिसकी बनावट असमान हो, अलग अलग हो, है ना, तो ये हो जाएगा। चलो इसके बाद देखते हैं हम लोग सोलह नंबर सवाल, विलयन क्या है? दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण, दो या दो से अधिक पदार्थों का विषमांगी मिश्रण, ए बी दोनों, या केवल दो पदार्थों का मिश्रण। तो विलयन क्या है हमारा? तो विलयन बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। दो या दो से अधिक पदार्थ समांगी मिश्रण को ही विलयन कहते हैं, मतलब कि वो घुला तभी विलयन हुआ, वरना नहीं हुआ, ठीक है। तो option number A A right हो जाएगा। चलिए इसके बाद देखते हैं हम लोग सत्रह नंबर सवाल क्या लिखा हुआ है, विलयन के कौन कौन से भाग होते हैं? तो विलयन के दो भाग होते हैं, आप लोगों को बताए थे क्या क्या होते हैं बताइए, विलय और विलायक, दो भाग होते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। ये सब सब क्वेश्चन को आप लोग नोट डाउन करते तो जाइए दोस्तों, ठीक है। चूँकि ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये सब हम उसी से निकाले हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा गया सवाल है, ठीक है। चलो और चैनल पे नए हैं तो Subscribe जरूर कर दीजिएगा बच्चों, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग देखते हैं एटीन नंबर सवाल। हाँ, तो विलयन में विलायक कौन-कौन से होते हैं? तो विलायक कौन-कौन से होंगे? जिनकी मात्रा ज़्यादा होती है, जिनकी मात्रा कम होती है, जो विलय की मात्रा के बराबर होते हैं, या ए बी दोनों। तो विलायक में हम पहले बता दिए थे किसकी विलायक की मात्रा अधिक होती है या विलय की मात्रा अधिक होती है। तो विलायक की मात्रा अधिक होती है तो इसका ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, जिनकी मात्रा ज़्यादा हो विलायक कहलाती है, ठीक है। चलो इसके बाद हो जाएगा आगे उन्नीस नंबर सवाल क्या है, चीनी और जल के विलायक में विलय कौन सा है? ठीक है, तो इसको तो अभी जस्ट हम बताएं क्या हो जाएगा इसका आंसर, चीनी, जल या ये भी दोनों या ऑक्सीजन गैस। तो चीनी और जल का विल, विलायक में विलय कौन है? तो विलय आप लोग का चीनी है, है ना, विलय क्या है? चीनी है, और विलायक आप लोग का जल है, ठीक है। तो हम लोग को क्या पूछा है? विलय, तो विलय पूछा है तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? चीनी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। चलो इसके बाद बीस नंबर सवाल देख लो, लिखा हुआ है छोटे आकार के कारण विलयन, ठीक है, छोटे आकार के कारण विलयन के कण गुजर रही प्रकाश की किरण पर क्या प्रभाव डालते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, प्रकाश की किरण को क्या करते हैं? फैलाते हैं, ठीक है। छोटे आकार के किरण जो होते हैं, ठीक है, छोटे आकार के कारण जो विलयन के कण गुजर रही प्रकाश की किरण को क्या करते हैं? प्रभाव डालते हैं, तो वो प्रकाश की किरण को क्या करते हैं? फैलाते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। चलो इसके बाद देखते हैं हम लोग अगला सवाल, इक्कीस नंबर सवाल देखो, विलयन में मौजूद विलय की मात्रा के आधार पर विलयन कौन-कौन से प्रकार के होते हैं? तो तनु, सांद्र, संतृप्त या उपरोक्त सभी। तो विलय की मात्रा के आधार पर अगर हम देखते हैं तो विलयन जो होती है चारों प्रकार की होती है, तीनों प्रकार की होती है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग देखते हैं अगला सवाल, क्या लिखा हुआ है, एक निश्चित तापमान पर यदि विलयन में विलय पदार्थ नहीं घुलता है तो उस विलयन को क्या कहेंगे हम लोग? एक निश्चित तापमान पर यदि विलयन की मात्रा विलय की मात्रा घुलना बंद कर देती है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? संतृप्त विलयन। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलो इसके बाद देखते हैं अगला, हाँ, विलयन की कणों का व्यास कितना होता है, यह हम बता चुके हैं, ठीक है। तो बताइए ऑप्शन नंबर इसका दिया हुआ है टेन माइनस नाइन पावर, ठीक है, और टेन माइनस नाइन मीटर से ज़्यादा, एक कम है, ज़्यादा है या बराबर है, तो बताओ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, टेन पावर माइनस नाइन, ठीक है, मीटर से भी क्या होता है, ये कम होता है, ठीक है। चलो जो हम लिखवाए थे वन नैनोमीटर से अधिक और इतना से भी कम होता है, वन नैनोमीटर से भी कम होता है विलयन के कणों का व्यास, ठीक है। चलो आगे देखते हैं हम लोग चौबीस नंबर, तो वायु में विलायक कौन सा होता है? ठीक है, तो वायु में विलायक कौन सा है बताइए आप लोग। जैसे कि वायुमंडल है आप लोग का, तो वायु जो है वहाँ पे विलायक क्या है? ठीक है, तो विलायक में क्या बोले थे कि देखो इसमें से तो सब चीज़ मिला हुआ है आप लोग का, ऑक्सीजन भी है वायु में, नाइट्रोजन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी, आर्गन भी है, तीन चारों चीज़ें। लेकिन इसमें विलायक कौन सा है? तो विलायक जिसकी मात्रा अधिक हो, तो अधिक कौन सी मात्रा है? 78% क्या है हमारा? नाइट्रोजन है, तो नाइट्रोजन क्या हो जाएगा? विलायक हो जाएगा, बाकी उसमें घुला हुआ है सब विलयन विलय हो जाएगा। ठीक है, चलो इसके बाद देखते हैं हम लोग, तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं पच्चीस नंबर सवाल, क्रिस्टलीकरण कहाँ कहाँ प्रयोग होता है? तो ऑप्शन है इसका समुद्री जल के प्राप्त नमक को शुद्ध करने में, अशुद्ध नमूने की फिटकरी फिटकरी को पृथक करने में, अशुद्ध नमूने को कॉपर सल्फेट को पृथक करने में, उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, उपरोक्त सभी, सभी में क्रिस्टलीकरण का प्रयोग किया जाता है। आगे इसका लास्ट सवाल है छब्बीस नंबर, एक बार देख लो। ठीक है, मोमबत्ती को जलाने की प्रक्रिया कैसा परिवर्तन है? तो मोमबत्ती को जलाने की प्रक्रिया कैसा प्रक्रिया, भौतिक परिवर्तन या रासायनिक परिवर्तन? जल्दी से बताइए, बता चुके हैं हम। तो ये है भौतिक परिवर्तन, क्योंकि मोमबत्ती फिर से रिटर्न हमारा मोमबत्ती बन सकता है, अगर मोमबत्ती को पिघला दिए हम तो मोमबत्ती फिर से बन जाता है। अच्छा अच्छा, एक मिनट एक मिनट, ये आप लोग का भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन दोनों है। ठीक है, क्यों है दोनों? देखो ध्यान दो कैसे, तो यहाँ पे ऑप्शन सी भी था ना, हम्म, तो दोनों है, क्यों है? क्योंकि भौतिक परिवर्तन इसलिए है कि अगर उसको जलाते हैं तो मोम जो है वो पिघल जाता है और फिर मोम से वो मोमबत्ती बन सकता है। रासायनिक परिवर्तन इसलिए है कि उसको जलाने से कुछ ना कुछ गैस उत्पन्न होता है, ठीक है, और गैस उत्पन्न होता है तो वो हमारा क्या है, रासायनिक परिवर्तन। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन नंबर इसका सी राइट हो जाएगा। ठीक है, चलो तो ये था आप लोग का टोटल पूरा नोट्स कंप्लीट करवा दिए हम। ठीक है, आप लोग नोट्स को कॉपी में जरूर से नोट डाउन कर लो। ठीक है, और ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी अच्छा से नोट डाउन करके आप बार-बार इसको देखो। ठीक है, और कुछ भी समझ में ना आता हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा। ठीक है, और लाइक जरूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करके और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा और शेयर कीजिए उन बच्चों को जो Class 9 की तैयारी कर रहे हैं। ठीक है।